हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के दिन मार्केट आप लोगों ने देखा ही होगा, बहुत ही गजब का, मतलब हम लोगों को पूरे, हम लोग बोलते हैं ना सीसॉ टाइप, जो सीसॉ रहता है ना खेलते वक्त एक सेकंड में अप एक सेकंड में डाउन, जो चीज़ें चलती रहती है, सेम उसी टाइप का पैटर्न आज के दिन हम लोग को मार्केट में यहाँ पे देखने को मिला है। सो आज के दिन के जो मार्केट था उससे हम लोग को बहुत कुछ अच्छे अच्छे सीख यहाँ पे मिलने वाली है। जो लोग नए हैं, जो लोग बिगनर्स हैं या फिर जो लोग एक्सपीरियंस भी है, उनको भी बहुत कुछ चीज़ें आज के मार्केट से यहाँ पे सीखने को ज़रूर मिली होगी। तो चलिए दोस्तों फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है आज के मार्केट से रिलेटेड उसको यहाँ पे कवर कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ पे अमेरिकन बाजार ने कल एक अच्छा संकेत ज़रूर दिया था। साढ़े पाँच सौ पॉइंट्स की क्लोजिंग भी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, दो परसेंट की अच्छी खासी क्लोजिंग भी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली थी। उसी के साथ साथ आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, अमेरिकन बाजार का फ्यूचर बहुत ही ज़्यादा मिक्स था। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे भी हम लोग को पहले ऊपर जाते हुए देखने को मिला, बाद में गिरावट, बाद में वापस ऊपर, बाद में गिरावट, बाद में वापस ऊपर। सो बहुत ही अनसर्टेनिटी देखने को मिली एंड अनसर्टेनिटी इसका मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को डिटेल में एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत है। अमेरिकन बाजार में चुनाव है एंड उसी से चलते ये हम लोग को अनसर्टेनिटी देखने को मिल रही है। ये अनसर्टेनिटी इतनी ज़्यादा भी क्यों है उसके पीछे की भी लॉजिक मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बट स्टिल थोड़ा वीडियो आगे जाने के बाद मैं आप लोगों को बता दूंगा। एक बार ग्लोबल मार्केट का भी संकेत हम लोग देख लेते हैं। इंडियन मार्केट बहुत ही अच्छा खासा ठीक ठाक रहा, उसी के साथ साथ अमेरिकन बाजार भी ठीक ठाक रहा। उसके साथ अगर हम लोग बात करें यूरोपियन मार्केट में थोड़ा सा मिक्स परफॉर्मेंस देखने को मिला, जैसे कि आप जर्मनी में यहाँ पे थोड़ा सा लाल निशान देख सकते हो, कोई बड़ी मूवमेंट नहीं है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बाकी के मार्केट में भी अगर हम लोग बात करें यूरोप में, तो हम लोग को मिक्स रिएक्शन देखने को यहाँ पे मिल चुका है। फाइनली हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं हमारे मार्केट के ऊपर, बट उससे पहले यहाँ पे देख लेते हैं इंडियन रूपी। यस दोस्तों, आज इंडियन रूपी बहुत ही ज़्यादा वीक हुआ था, ऑलमोस्ट 75 के करीब हम लोग को आज इंडियन रूपी देखने को मिला है। बहुत ही क्लोज, मतलब 74.88 इतना क्लोज हम लोग को जाते हुए देखने को मिला है। ये फिलहाल की हम लोग को क्लोजिंग यहाँ पे मतलब देखने को मिल रही है। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें SENSEX की, तो आप लोग देख सकते हैं 355 पॉइंट्स की जंप देखने को मिल रही है, बट एक्चुअल में ये पूरी जंप नहीं है। अगर आप लोग मार्केट देखोगे यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल था। अगर मैं एग्जैक्टली जंप बोल दूँ, मार्केट यहाँ पे लगभग जो लो था मार्केट का 40,076.47 छोड़ दीजिए, एंड जो हाई लगाया मार्केट ने 4693.51 ऊपर का छोड़ दीजिए। सो अगर आप लोग देखोगे तो मोटा मोटी 600 से 700 पॉइंट भी अगर आप बोलोगे, चलो 650 पॉइंट बोल सकते हो, इतना ज़बरदस्त जंप आज SENSEX ने अपने लोअर लेवल से यहाँ पे लगाया है। सो आप लोग देख सकते हैं क्या गजब का आज का परफॉर्मेंस था। पहले मार्केट डाउन गया, उसके बाद वापस अप चला गया, उसके बाद बहुत ही डाउन चला गया एंड ऐसे लेवल पे डाउन चला गया जहाँ पे हम लोग बोलते हैं ना major support level, resistance level, उसको तोड़ के नीचे चला गया। सो जिन लोगों ने भी यहाँ पे पुट बाइंग की होगी, यूजुअली पुट बाय करते हैं जो रिटेल निवेशक होते हैं, ऐसे देखा जाए तो कॉल एंड पुट बाय करके ज़्यादा पैसा तो नहीं बनता है, बट एनीवेज यहाँ पे क्या करते हैं वो लोग पुट बाय करते हैं। सो उनकी वापस हम लोग कह सकते हैं बैंड बजा दी। कैसे आप लोग देख सकते हैं मार्केट वापस रिकवर हुआ। सो आज का दिन अगर मैं ओवरऑल बात करूँ, जो नए ट्रेडर्स हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल वाला ज़रूर हुआ होगा।
क्योंकि आप देख सकते हो पूरा अनसर्टेनिटी बाजार में देखने को मिल रही है, up down up down clear आप लोगों को समझ में आता है कि बाजार कितना वॉलेटाइल यहाँ पे हो चुका है एंड उसके पीछे की कुछ वजह भी है। ये तो बात हो गई SENSEX की। अगर हम लोग NIFTY की भी बात करें तो सेम सेम चीज़ें हम लोग को देखने को मिली, 95 पॉइंट्स की जंप ज़रूर देखने को मिल रही है, बट आप लोग देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी हम लोग को यहाँ पे NIFTY में भी देखने को ज़रूर मिली है। सो, आज का दिन जिन लोगों ने ट्रेडिंग किया होगा तो ऑब्वियसली हम लोग कह सकते हैं रिटेल इन्वेस्टर हमेशा हमारी उनकी जो गाड़ी इनकम होती है ट्रेडिंग में गवा देते हैं, दूसरों के कॉल सुनते रहते हैं, राइट। तो आज का दिन तो उनके लिए तो बहुत ही बुरा यहाँ पे साबित हो सकता है। जो लोग इन्वेस्टर है उनको ऐसे मार्केट से ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बट एक बहुत ही बड़ा एक सीख आप लोगों को यहाँ पे सीखने, कोई अगर ट्रेडर रहेगा तो भी जब भी ऐसे कोई बड़े इवेंट्स होते हैं उन्होंने हमेशा मार्केट को यूजुअली अवॉइड करना होता है। ये मैंने लास्ट टाइम भी आपको बता दिया है। यूजुअली आप देख सकते हो कि किस तरीके से हम लोग को, आप मार्केट को एग्जैक्टली ट्रैक कर ही नहीं पाओगे, कितना कुछ भी यहाँ पे बन जाने दो, यहाँ पे दोजी कैंडल स्टिक बनने दो या फिर कुछ भी बनने दो, मार्केट किसी भी डायरेक्शन में यहाँ पे चलता है, क्योंकि यहाँ पे जिस तरीके से सेंटिमेंट्स बनते हैं, न्यूज़ बनते हैं, उसके हिसाब से इमोशनल बेसिस के ऊपर मार्केट हम लोग को मूव होते हुए देखने को मिलता रहता है। सो आज का दिन ये बहुत ही एक बड़ा सीख है जो कि ट्रेडर्स लोग हैं, जो इन्वेस्टर है उनको लिए ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, उनको स्टॉक अगर नीचे मिलता है वो बाय कर लेते, ऊपर चला गया तो कोई टेंशन की बात उनको होती नहीं है। इसलिए मैं बार बार आप लोगों को बोलता हूँ अगर कोई नया है तो उसने हमेशा इन्वेस्टमेंट के ऊपर ही अपना जोर यहाँ पे देना चाहिए। यूएस मार्केट का ILECTION दोस्तों आप सभी लोगों को पता है, इसका ये जो सीसॉ हम लोगों को देखने को मिल रहा है अप डाउन अप डाउन, इसके पीछे का जो मेन रीज़न है दोस्तों यूएस मार्केट में जो ILECTION चल रहा है वो दोस्तों पहले जो जैसे मैंने कल के वीडियो में भी आपको बताया था कि वहाँ की जो मीडिया है वो यूजुअली जो बिडन को ज़्यादा सपोर्ट करती है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पढ़ा है, इसलिए मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, इसलिए पहले ही बताना चाहूँगा। और ये भी बताया जा रहा था कि डोनाल्ड ट्रंप शायद से 200 के नीचे भी हम लोग को इनका नंबर यहाँ पे देखने को मिल सकता है। बट यहाँ पे होगी अभी तक की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, आप देख सकते हैं 213, 238 यहाँ पे हम लोगों को नंबर फिलहाल देखने को मिल रहा है। एंड जीतने के लिए 270 सीटें यहाँ पे चाहिए, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो इसी के चलते अभी बहुत ही ज़्यादा हम लोग को ये वॉलेटिलिटी देखने को मिल रही है। एंड उसी के साथ साथ यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स है जो कि डोनाल्ड ट्रंप ने किए, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है वो सुप्रीम कोर्ट में जाने की बात कर रहे हैं। यस, लेट टाइम तक यहाँ पे वोटिंग चल रही थी, इसके लिए वो सुप्रीम कोर्ट जाने की चर्चा कर रहे हैं। अभी तक ऐसा कुछ हम लोग को ऑफिशियली देखने को नहीं मिला है, बट ये नंबर्स देख के तो हम लोगों को ज़रूर पता चलता है कि बहुत ही कांटे की टक्कर यहाँ पे चल रही है। अगर मैं इसको कंपेयर करूँ तो आप सभी लोगों को पता होगा प्रीवियस अगर इंडिया की बात करें तो गुजरात में जो ILECTION हुए थे जहाँ पे कांग्रेस एंड बीजेपी की हम लोगों को गजब की फाइट देखने को मिली थी, उसी टाइप के एकदम कांटे की टक्कर यहाँ पे भी हम लोग को देखने को मिल रही है। सो बहुत सारे लोग मुझे भी लास्ट वीडियो में भी पूछ रहे थे, सर आपने दुनिया भर के सारी बातें तो बता दी, बट आपको क्या लगता है कि कौन जीत के आना चाहिए? सो दोस्तों मैंने इससे पहले भी आप लोगों को बता दिया है कि अगर हम लोग ओवरऑल अगर बातें करें सो ट्रंप यहाँ पे अगर जीतेंगे तो एक अच्छी बात हो सकती है। देखिए IT sector, pharma sector क्या तबाह नहीं हो जाएंगे, आज भी वो टॉप पे चल रहे हैं जबकि ट्रंप ही प्रेसिडेंट थे। बट ट्रंप का आना इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो चाइना को बार बार टारगेट करते रहते हैं और ये सबसे एक अच्छी बात हम लोगों को इनडायरेक्ट वे में भी फ़ायदा पहुंचाती रहेगी। एंड अगर हम लोग जो बिडन की बात करें ना दोस्तों, तो एज सच उन्होंने ऐसे चाइना के खिलाफ कोई बड़े स्टेटमेंट नहीं दिए।
तो इसी के चलते हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं कि एक पॉलिटिकली वे में आप लोगों को बता रहा हूँ, अगर देखा जाए तो, वरना अगर हम लोग प्रो एंड कॉन्स की अगर हम लोग बात करें तो वो तो दोनों इसमें हम लोगों को देखने को मिलते रहेंगे। आज के दिन की बात करें तो आप लोग सेक्टर देख सकते हो, लाल निशान में रियल्टी सेक्टर बहुत ही दिनों से प्रेशर में, आज भी प्रेशर में, मेटल सेक्टर भी थोड़ा प्रेशर में देखने को मिल रहा है एंड फाइनेंशियल सेक्टर में भी हम लोग को थोड़ा सा प्रेशर यहाँ पे देखने को मिला है। सो दोस्तों वीडियो को क्लोज करने से पहले यही कहना चाहूँगा, और भी कोई अननेसेसरीली में वजह यहाँ पे इंसर्ट नहीं करना चाहूँगा। जो कुछ भी यहाँ पे हो रहा है अमेरिकन बाजार में, जो भी यहाँ पे प्रेडिक्शन किए जा रहे हैं, उसी के चलते ये वॉलेटिलिटी हम लोगों को देखने को मिल रही है। एंड इससे पहले भी मैंने आप लोगों को क्लियर कट बोला था, आज के वीडियो में भी वापस रिपीट कर रहा हूँ। एंड फ्यूचर में भी अगर मैं कभी वीडियो बनाऊंगा तो आप लोगों को ये चीज़ रिपीट होते हुए देखने को मिलेगी कि बाजार में कोई भी जीत के आए, मैंने वर्ड यूज़ किया कोई भी, चाहे ट्रंप जीते या बिडेन जीते, हम लोग को शॉर्ट टर्म में यहाँ पे वॉलेटिलिटी ज़रूर देखने को मिलेगी, मार्केट ऊपर नीचे होते हुए ज़रूर देखने को मिलेगा। ये ट्रेडर के लिए एक अच्छा मौका होता है कमाने के लिए, बट जो प्रो ट्रेडर होता है, वो जो लोग एकदम बिगनर्स हैं उनके लिए खतरनाक माहौल ज़रूर साबित हो सकता है, क्योंकि मार्केट का सेंटीमेंट बहुत ही बिगड़ जाता है। सो, अगर इन्वेस्टर के पर्पज़ से अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो उनको कोई भी चिंता की ज़रूरत नहीं है। मैं बार बार आप लोगों को बता चुका हूँ दोस्तों, और अभी भी प्रूफ के साथ दिखाना चाहूँगा। एक बार काम कर लेते, NIFTY के ऊपर आ जाते हम लोग, आ चुके हैं NIFTY के ऊपर, ठीक है। चलो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा मैक्सिमम चार्ट पैटर्न। ये मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आप लोगों ने देख लिया, NIFTY का है। यहाँ से शुरुआत होकर हम लोग यहाँ तक पहुँचे हैं। कितनी सारी ऐसी एक्टिविटीज़ हो गई जो कि NIFTY को बीच में गिराई थी। आप लोग देख सकते हैं ये बीच में ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल रहा है। यह है 2008 का टाइम जब फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था, लेमन ब्रदर्स, आप सभी लोगों को पता है यूएस की जो एक बैंक है वो डूब गई थी, उसके कारण वो पूरा महाभारत हो गया। सो हमारे NIFTY में भी देख सकते हैं कितनी बड़ी गिरावट हुई थी यहाँ पे, बट क्या मार्केट खत्म हुआ? आज हम लोग यहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। तो ये बात अगर आपके एक बार दिमाग में फिट हो गई ना कि मार्केट जाएगा तो ऊपर ही, तो फिर आप लोगों को कभी डर लगेगा नहीं। ये 19-20 चलता रहेगा, सरकारें आएगी सरकारें जाएगी, किधर तो ब्लास्ट हो जाएगा, किधर तो कोरोना आ जाएगा, किधर तो बाढ़ आ जाएगा, किधर तो फ्रॉड होगा। कितनी ये जो इतनी लंबी जर्नी है, आप लोगों को लगता है क्या ये प्लेन जर्नी थी, सब कुछ नॉर्मल था? कितना कुछ यहाँ पे हम लोगों को होते हुए देखना। 26/11 हो गया, इतना बड़ा हमारे मुंबई के ऊपर अटैक, आप सभी लोगों को पता है कितनी चीज़ें हो गई, बट स्टिल हमारा मार्केट, हमारी इकोनॉमी हम लोग को ऊपर जाते हुए देखने को ज़रूर मिली है। स्ट्रगल ज़रूर हुई है, ऐसी कोई बात नहीं कि हर वक्त अच्छा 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 परफॉर्मेंस, बट ओवरऑल जो ग्राफ है वो हम लोगों को ऊपर जाते हुए देखने को मिल रहा है। एंड एक बार अगर आप लोगों को ये लॉजिक पता चल गया ना, तो फिर क्या करना है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि अच्छे शेयर्स की लिस्ट बना के रखनी जो कि आपको अच्छी लगती है। ये मैं बार बार बोल चुका हूँ, दूसरों को पूछना नहीं, दूसरों को कुछ भी नहीं आता, मुझे भी कुछ भी नहीं आता, आपको जो लगता है ना ये पकड़ना, और उसके बाद वो शेयर अगर नीचे आते ट्रांचेस में थोड़ा थोड़ा करके इन्वेस्टमेंट करते रहने का होता है। क्योंकि आप लोगों को भी पता है आने वाले 5 से 10 साल में आपको लगता है कि क्या NIFTY और SENSEX खत्म हो जाएंगे, डेफिनेटली सब लोगों को पता है कि वो आगे जाके पचास हज़ार भी टच करने वाला है SENSEX. वक्त लगेगा, कब जाएगा वो पता नहीं, बट जिस दिन जाएगा उस दिन आपने किया हुआ इन्वेस्टमेंट आपको ज़रूर फायदा देगा। सो ये चीज़ आप में पेशेंस होना चाहिए। ये फटाफट जल्दबाजी होती ना, आज इन्वेस्ट किया कल डाउन गया, बाद में रोना शुरू, तो फिर नहीं होगा STOCK MARKET में। आपको वक्त देना पड़ेगा और जो लोगों ने वक्त दिया है उनको अभी समझ में आया है कि मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। सो यही कहना चाहूँगा दोस्तों, ये जो वॉलेटिलिटी है ये चलती रहेगी। हमारे मार्केट में भी इलेक्शंस चलते रहेंगे, बाद में वापस हमारे इधर भी ELECTION आएंगे और कुछ ना कुछ इवेंट होगा, बट ओवरऑल जो जर्नी है वो अप ट्रेंड वाली रहेगी। तो फिर बिंदास रहने का, और जो अच्छे शेयर्स है, क्वालिटी शेयर्स है, उसमें आप लोग चाहो तो वहाँ पे बाय ऑन डिप्स करके एक्यूमुलेट कर सकते हो। लमसम नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी एक्यूमुलेट करना है, तो फिर फ्यूचर में जाके वो बहुत बड़ी क्वांटिटी बनेगी और अच्छा खासा रिटर्न भी आप लोगों को ज़रूर मिलेगा। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, थोड़ी सी सीख भी मिली होगी, तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। एंड दोस्तों वीडियो को क्लोज करते वक्त ज़रूर कहना चाहूँगा कि बहुत सारे लोग आप देख सकते हो कमेंट सेक्शन में यहाँ पे आके वापस उनकी पूरी टीम बैठा के रखी है कि कमेंट सेक्शन में आके मिसलीड करने की कोशिश करेंगे। कमेंट में आप लोग देख सकते हो कल का मेरा कम्युनिटी टैब में भी इस तरीके के कमेंट्स आप लोगों को बार-बार देखने को मिलेगा। हालांकि जैसे कि मैं आप लोगों को पता है ऑब्वियसली ये जो नाम है वो फेक ही नाम रहेगा, तो इसलिए मुझे ब्लॉक करना पड़ता है ऑब्वियसली। बट आप देख सकते हैं सारे के सारे कमेंट्स के पैटर्न है बिल्कुल सेम रहेंगे, हर किसी का नाम अलग-अलग है, बट ये ऑलरेडी अभी ब्लॉक हो चुके हैं। तो अभी क्या करेंगे, वो दूसरे नाम के ऊपर आ जाएंगे, के के, डी के, ए के, राइट, शर्मा, वर्मा, कपूर, खान, ऐसे नाम से वो आएंगे और बार-बार यही बोलेंगे कि हमारा नुकसान हो गया, हमारा नुकसान हो गया, पूरा टाइम यही करते रहेंगे दोस्तों। तो आप लोगों ने भी ऐसे कमेंट से यहाँ पे बच के ज़रूर रहना है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करना और शेयर भी करना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।